25 लाख की चोरी हुई दवाईयों को चंदपा पुलिस ने किया बरामद, साथ ही दो शातिर चोरों को भी किया गिरफ्तार आपको बता दे, 4 मार्च को थाना चंदपा क्षेत्र के एक धाबे से दवा लेकर गाजियाबाद जा रहे एक ट्रक से लाखों रुपए की दबाएं चोरी हो गई थी, जिसकी सूचना पुलिस को दी गई थी, ट्रक इंदोर की ग्लेन मार्क कंपनी से दवाई भरकर गाजिया बाद जा रहा था, कभी 3 मार्च को हाथरस के कुमवरपूर बाईपास पर त्यागी धावा पर चालक ने खाना खाने के लिए ट्रक को रोक दिया और खाना खाने के बाद चालक परी चालक धाबे पर ही सो गए, सुबह उठने पर चालक ने जब गाड़ी को चेक किया तो कं अग्यात चोर ट्रक से लाखों रुपय की दवाईया चोरी कर ले गए थे, जिसके संबंध में चंदपा को थवाली पर चोरी की तहरीर दी, चंदपा पुलिस चोरी का मुकदमा दर्सकर घटना की जांच में जुट गई, वहीं चंदपा पुलिस ने ततपरता दिखाते पपु उर्फ ट्रकाश चंदर और योगेंद को 246 पेटी दवाओं के साथ पंध चोराहा सिकंदराराओं से गिरफ्तार कर लिया सियो साहब के नितरित में S.H.O. चंदपा और उनकी टीम का गठन किया गया था, इस टीम के दवारा आज मौनिंग में गिरफ्तारी की गई है, माल रिकवरी की गई है, माल जो रिकवर हुआ है, सत्परतिशत किया गया है, बेसिकली ये बुलंसाहर का गैंग है, पांच लो लॉक तोड़ते हैं, उस ट्रक से अपने ट्रक में ये माल को अनलोड करते हैं, ले जाते हैं, और फिर उसको जहां जैसा बजार रहता है, उस हिसाब से ये बेश करके आपस में बाट लेते हैं, सर कितने लोग पकड़े गए हैं, अभी तक दो लोगों की गिरफतारी की वर्ष 2021 में आपके लिए लाया है, जिवनेट के साथ फाइबर टू हूम इंटरनेट सुविधा, जिसमें आप पाएंगे फाइबर केबल से अपने घर या प्रतिष्ठान पर ब्रॉडबेंड इंटरनेट कनेक्शन जो आपको देगा बहतरीन स्पीड के साथ 24 इन्टु 7 तो देख इस पाथ की आज ही अपना कनेक्शन गुप कराएं और लुफ उठाएं पीडीएं की ब्रॉडबेंड इंटरनेट सर्विस के साथ अधिक जानकारी के लिए संपर्ख करें डबल एट फाइव नाइन ट्रिपल सेवन वन डबल सेवन पर